मा सरवेश्वरी तुम पाही माम सरनागत हूँ नमस्कार मित्रो आज आपके समक्ष एक ऐसा धुल्लब मंत्र लेके उपस्तित हुआँ यह धुल्लब मंत्र माता दुर्गा का मंत्र है और प्राची ग्रंतों में इसका वाणनान है इस मंत्र को जपने मात्र से नेमित आप सोज भी ने सकते हैं आपके जिन्दगी में जो अश्यर जनक पहिनाम सामने आएंगे वो अकल्पनी है आपकी निर्धनता आपसे कोसो दूर भाग जाएगी धन की वारिस हुनी चालू हो जाएगी आपके जीवनकार में कहा जाता है कि इस मंत्र को जपने मात्र से जन्मों जन्मों की गरीबी दूर हो जाती है यह ऐसा दुल्लब मंत्र है बहुत ही दुल्लब मंत्र मैं आप लोगों को आज देने जा रहा हूँ जो भी लोग पैसे की कमी की वज़त से परिसान है आर्थिक इस्तिती बहुत दिन की खराव है जीवन में आर्थिक तंगी से जूज रहे हैं समस्याओं से घिरे वे हैं वो लोग इस मंत का नीमित एकमाला जपने इस मंत को कैसे जपना है यह अभी आप लोगों को बताने वाला हूं इस मंत्र को जपने मात्र से आप देखेंगे कि आपके जीवन में जो पैसे के समंदे समस्यां चली आ रही होगी वो दीरे दीरे खतम होने लगेंगे अब परत्यासित लाव आपके जीवन काल में मिलने लगेगा आपको ऐसे ऐसे धन आपको मिलने लगेंगे जिसको आपने सब्सक्राइब करना ना भूले मैं वीडियो बना रहा हूं मुझे उम्मीद है मेरे वीडियो आप लोगों को पसंद आ रहे होंगे कि लिए लाइक करें शेयर करें कमेंट्स करें अपनी राय जरूते जिससे में वीडियो में और सुधार लेकर आप हूं मित्तो इस मंत्र के बारे में मैं आपको बताता हूं यह माता दुर्गा का मंत्र है इस मंत्र को जपने मात्र से आपके जीवन काल में अश्रचनक परिणाम आपको देखने मिलेंगे कई ऐसे अप्रत्यासिद्धन आपको मिलने लगेंगे जिसके आपने कभी उमीद ही नहीं की होगी यदि आप कोई लोट्री वेगरा खेलते होंगे वहां से अचनक से लाब मिलेगा कई बार अग्यात माताय इस मंत्र को जपने के बाद हमें अनभूतिक कराने लगती है कि कहीं कोई दबा हुआ चिपा हुआ धन हमें किसी में माद्दम से हमारे तक उसकी सूचना आ जाती है आपक तरीके से आपको प्राप्त होने लगीगा रेगुला जो इंकम है वो बढ़ने लगीगी आपके आयक के सुरोत हैं उसमें बढ़ोत्ती होने लगीगी आयकी नेने सुरोत खूलने लगेंगे भूत या अद्भूत अदुल्लव है ये मंत्र जो मैं आपको दिने जा रहा हू इस मंत्र को आप लोगों कैसे जपना पहली ये बता देता हूँ आप अपने घर में माता दुर्गा का यदी फोटो रखे हैं या मुर्ती रखे हैं तो उसके समख सामने आपको आसन में बैड़ जाना है और लाल चंदन या दुद्दाक्ष का माला लेके इस मंत्र कर नित्य एक माला जब परना है फिर आच्मनी से अपने हाथों में तीन बार जल लेके उसको माता के चर्णों में अरपन कर देना है और जो भी आपकी मनो कामना है धन समंदी वो आपको माता के समख रखना है देखिएगा कुछ समय बाद अब जब निमित इस माला का जाप करते रहेंगे माता का असिर्वार आपको मिलना चालू हो जाएगा और हर प्रकार से जो भी धन समंदी समस्यां आपकी चलिया लिए ख़त भोने लगीगी अब मैं आपको ये मंत्र बताता हूँ इसक्रीन में भी ये मंत्र को लिखतूंगा जिससे कि आप असानी से इस मंत्र को याद कर सकते हैं बहुत छोटा सा मंत्र है असानी से आप लोगों को याद हो जाएगा और बहुत ही विश्वास के साथ, बहुत ही स्रद्धा के साथ मातक के समक्ष बैटके इस मंत्र का जाप करना है आपको मन्त इस प्रकारे मित्रों ओम हरिम पद्मावती देवी तेङे लोग के वार्ता कथे कथे हरिम स्वाहा इस मन्त्र का आपको एकमाला नित्य जपना है बस इतना कली जे मित्र आप लोगों की पैसे समझि जितनी हमाँजी हूंगी उसका निवारन हो गया समझीए माता की कृपा शिर्वाद बरसने लगेगी तो इसके साथ जै माता दी नमस्कार मित्रो